Students welcome back to my YouTube channel SV Study Classes 9335 पर। तो कैसे आप सब और कैसे चल रही है आपकी स्टडी? I hope सभी अच्छे होंगे और आपकी स्टडी शानदार चल रही होगी। तो उसी स्टडी को और भी शानदार बनाने के लिए आज के इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए Class12 Chemistry के बारे में। आपकी Class12 Chemistry के तीन very most important topic, तीन सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक्स, ये सभी तीन टॉपिक्स जो हैं very most important topic हैं। ये तीनों टॉपिक्स अगर हम आपके बोर्ड एग्जाम की बात करें और अब वो बोर्ड एग्जाम चाहे आप MP board का हो और फिर चाहे वो UK बोर्ड का हो और फिर चाहे वो यूपी बोर्ड का हो, मान लीजिए यूपी बोर्ड का हो चुका है, एमपी और यूके का बचा हुआ है, इन सभी बोर्ड के लिए Class12 Chemistry के तीन टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आपको मायने नहीं रखता है किस बोर्ड से आप पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन मायने ये रखता है कि आपको ये तीनों टॉपिक अवश्य ही पढ़ने हैं और हर बोर्ड में ये टॉपिक आते हैं। और जिस तरीके से मैं आपको समझाऊंगा, आपके लगभग ये तीनों टॉपिक जो हैं 20 नंबर के आपके पेपर के अंदर आते हैं। तो मान लीजिए तीन टॉपिक सेम तो नहीं 20 नंबर के आते, लेकिन इन्हीं से 20 नंबर के क्वेश्चंस आपको बोर्ड एग्जाम के अंदर मिलते हैं। तो इसीलिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला, आपके लिए रामबाण सिद्ध होने वाला है। इसीलिए आपको वीडियो कंप्लीट देख लेना है ताकि आगे आने वाले जो भी वीडियो हैं उन सभी वीडियो को समझ में आ जाए, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको बेसिक से समझाएंगे आपको किस तरीके से रिएक्शंस बनाती है। अगर आपको भी रिएक्शन से डर लगता है तो आज का वीडियो आपको कंप्लीट देख लेना है। तो स्टूडेंट इस वीडियो के अंदर मैं टोटल जो तीन टॉपिक हैं, तीन टॉपिक मैं फिर बताता हूं जो very most important topic हैं, जो आपके बोर्ड एग्जाम में लगभग लगभग आपके 20 मार्क्स के तो फंसेंगे ही, और इनसे लगभग hundred percent, hundred percent sure होता है, 100% तीनों टॉपिक आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं। तो इसीलिए आपको क्या करना है, वीडियो कंप्लीट देख लेना। तो आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। जिससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन के ऑल पर क्लिक कर लेना ताकि आगे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी भी समय समय पर होती रहे। तो स्टूडेंट आइए हम बात करते हैं फर्स्ट टॉपिक क्या है। तो स्टूडेंट जो हमारा फर्स्ट टॉपिक, पहला टॉपिक है वो है कैसे प्राप्त करेंगे। यानी कि जो टॉपिक आता है आपका आता है लगभग 5 रिएक्शंस इसमें दी होती हैं और लगभग 5 नंबर का क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि कैसे प्राप्त करेंगे इससे वो उससे वो, वो टोटल आज के इस वीडियो में हम आपको समझाएंगे। तो आइए हम पहली रिएक्शन से आपको समझाते हैं। जैसे कि हमें पहली रिएक्शन दी गई है कि कैसे प्राप्त करेंगे एसीटोन से क्लोरोफा, क्लोरिटोन। एसीटोन से हमें प्राप्त करना है क्लोरिटोन। तो इससे लिए हम क्या करेंगे, हमें एसीटोन का फार्मूला पता होना चाहिए। और एसीटोन का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, देखिए एसीटोन के अगर हम फार्मूले की बात करें तो एसीटोन का फार्मूला होता है C H three C O C H three, ये फार्मूला होता है, बंद फार्मूला होता है। लेकिन यहाँ पर हमें बनाना है क्या, क्लोरिटोन। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको तोड़ के थोड़ा लिखेंगे। तोड़ के लिखने के लिए हम क्या करेंगे, सी को लेंगे सेंटर आइटम एक तरीके से, सी एच थ्री इधर लगाएंगे, एक सी एच थ्री इधर लगा देंगे और डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन को जोड़ देंगे। हमें बनाना क्या है, क्लोरिटोन। क्लोरिटोन में आप क्या करेंगे, इस पर क्रिया कराएंगे किसकी, क्लोरोफार्म की। क्लोरोफार्म का हमें सूत्र पता है C H C L three. जब हम क्लोरोफार्म की इसके साथ क्रिया करा देंगे तो एक हमारा कंपाउंड बन जाएगा जो होगा क्लोरिटोन का। हमें रखना है सी को सेंटर आइटम में, कार्बन की हमें चार से बैलेंसी पूरी कर देनी होती है, ठीक है। कार्बन की चार से बैलेंसी पूरी करने के लिए हमें कुछ नहीं करना है, जो सी एच थ्री लगे थे दोनों साइड में उनको तो ऐसे ही लगा देना है। देखिए अब हमें क्या करना है, देखिए एक जो एच है ये वाला एच और इस वाले ओ के साथ, यानी कि ओ एच हो गया, इसको और इसको अगर हम निकाल दें तो ओ एच हमारा इधर आ गया, इसको हमने ए लगा दिया ओ एच। अब हमारे पास क्या बचा, एक सी ए वाली बची, सी एल थ्री ए वाला बचा, तो हमारे पास बचा सी सी एल थ्री, और इसी का नाम है हमारा क्लोरिटोन, ये है क्लोरोफार्म। ये हमारा क्या है स्टूडेंट, क्लोरोफार्म है। ये जो C H C L three आपको दिख रहा है ये क्लोरोफार्म का फार्मूला होता है। तो इस तरीके से हमें बनाना है एसीटोन से क्लोरिटोन। तो आइए हम आगे भी देखते हैं, प्रैक्टिस करते चलते हैं। देखिए नेक्स्ट रिएक्शन है, और ऐसी रिएक्शन है, ऐसा नहीं आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं, बोर्ड एग्जाम में आ चुकी है वो रिएक्शन है। एक रिएक्शन है हमें बनाना है क्लोरोबेंजीन से डीडीटी। मान लीजिए हमें क्लोरोबेंजीन से डीडीटी बनाना है, ये थोड़ी कठिन रिएक्शन है, टफ रिएक्शन है, आप इसको दो से चार बार प्रैक्टिस करेंगे हंड्रेड परसेंट आपके आ जाएगी, क्योंकि ये रिएक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, बोर्ड एग्जाम में कई बार आ चुकी है। तो देखिए सबसे पहले हम क्लोरोबेंजीन की रिंग बनाएंगे। क्लोरोबेंजीन की रिंग हमें कुछ इस प्रकार से बनानी होती है। देखिए आप चाहें तो इनमें तीन जगह पर डबल बॉन्ड लगा दें, चाहे तो बीच में टॉप पर गोला कर दें, और टॉप पर हमें क्या लगा देना, सी एल। सी एल लगा के हमें ये तो हो गया क्लोरोबेंजीन का फार्मूला। अब हमें बनाना क्या है, डीडीटी। तो डीडीटी बनाने के लिए हमें क्लोरल लेना पड़ेगा। क्या, क्या स्टूडेंट लेना पड़ेगा, क्लोरल। और क्लोरल का सूत्र होता है C C L three C H O, इसका नाम होता है क्लोरल। वीडियो को आराम से देखते चलिए, बिल्कुल मैं बेसिक से समझाता चल रहा हूं। देखिए अब हमें क्लोरो, क्लोरल मिल गया, ये चीज़ आपको स्टूडेंट याद करनी पड़ेगी। मैं फिर कहता हूं ये चीज़ आप याद कर लेना कि हमें किसकी क्रिया करानी पड़ती है, दो चार रिएक्शन आप अच्छे से तैयार कर लेना। अब हमें क्या करना है, क्लोरल हमने ले लिया, अब हमें क्रिया करा देनी है। और डीडीटी की आपको रिंग बनाने के लिए क्या करना है, देखिए आपको चार इस तरीके से आपको डंडे खींच लेना इस तरीके से, और इसको ऐसे और इसको ऐसे और इसको इधर से ऐसे और इधर से ऐसे जोड़ देना है। आप चाहें तो तीन जगह पर डबल बॉन्ड और चाहे बीच और यानी कि बीच में आप गोला कर सकते हैं। और आपको क्या करना है, इन चोन पे निकाल कर एक एक सीएल जोड़ देना है को, और इस चोन को लाकर ऐसे कर देना है। ऐसे करने के बाद आपको क्या करना है, देखिए इसका जो ओ है इसको हटाइए, आप लिखिए यहाँ पर C C L three C H, ठीक है, C C L three C H. अब एक बात बताइए हमें कि इसका जो ओ है वो कहाँ जाएगा, तो और इधर दो हाइड्रोजन बच रहे हैं तो इनको क्या करेंगे हम एच टू के रूप में निकाल देंगे, एच टू के रूप में निकाल दिया। अब बात आती है रिएक्शन बैलेंसिंग की। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर क्लोरोबेंजीन की, तो हमें दो रिंग दिख रही हैं, लेकिन यहाँ पर कितनी एक है। अगर एक हमारे पास है तो हम क्या करेंगे, उसमें साधारण सी बात है, उसमें दो से अगर हम गुणा कर देते हैं तो ए हो जाती है दो। जब हमने दो से गुणा करी तो दो रिंग हो गई, दो इधर भी, हमारी रिएक्शन भी पूर्ण रूप से बैलेंस हो गई। तो I hope ये रिएक्शन भी आपको समझ में आ गई। अब हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन है एसीटोन से हमें बनानी है मेसिटिलीन। देखिए ये रिएक्शन भी कई बार बोर्ड एग्जाम में आ चुकी है। एसीटोन से बनाने के लिए हमें क्या आती है, मेसिटिलीन। देखिए एसीटोन से मेसिटिलीन ये भी रिएक्शन कुछ इंपॉर्टेंट है, आप इसको भी तैयार कर लेंगे। देखिए इस रिएक्शन को बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए एसीटोन का फार्मूला हमने अभी आपको ऊपर बताया है, ये वाला देख लीजिए, ये वाला फार्मूला, ठीक है। लिखना हमें कैसे, तोड़कर ही है। लिखेंगे C S three single bond इधर इधर सी एस थ्री और इधर यहाँ पर हमने क्या लगाया था, ओ लगाया, ठीक है। अब हम इसको डायरेक्ट इसकी क्रिया करा देंगे, एक बेंजीन की जैसी हमें रिंग बना लेनी है इस तरीके से। स्टूडेंट टेढ़ी रिंग बन गई, आप अच्छे से बनाएंगे सही सही, ठीक है। अब हमें रिंग बनानी क्या करना है, तीन जगह पर हमें क्या लगाना है, सी एस थ्री यहाँ लगाना है, यहाँ पर लगाना है सी एस थ्री और हमें यहाँ पर भी लगाना है सी एस थ्री, ठीक है। और हमें क्या करना है, थ्री जल निकालने हैं, थ्री एच टू ओ निकालना है। और देखिए थ्री एच टू ओ निकालने के लिए हमें यहाँ पर तीन से बैलेंस भी करनी पड़ेगी और हमारी पूर्ण रूप से बैलेंस है और इसी का नाम है मेसिटिलीन। इस रिएक्शन को भी आप अच्छे से तैयार कर लेना, याद कर लेना। अब हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन नंबर फोर की बात करते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन की स्टूडेंट बात करते हैं, जो हमारी चौथी रिएक्शन है, हमें बनाना है एनिलीन से बेंजल्डिहाइड। हमें एनिलीन का फार्मूला पता होना चाहिए, बेंजल्डिहाइड आराम से बना लेंगे। देखिए एनिलीन से बेंजल्डिहाइड बनाने के लिए हमें पहले लिखेंगे बेंजीन की रिंग बनाएंगे। आपको इस तरीके से बेंजीन की रिंग बनाने बीच में गोला कर देना है। अब देखिए एनिलीन के लिए हम क्या करेंगे, टॉप पर लगाएंगे एन एच टू। क्या लगाएंगे, एन एच टू। हमें बनाना क्या है, बेंजल्डिहाइड। डिहाइड मतलब होता है सी एच ओ समूह। तो हम क्या करें, हमें बेंजीन की रिंग पर लगाना है सी एच ओ समूह, और सी एच ओ समूह लेने के लिए हम क्या करेंगे, फॉर्मल्डिहाइड लिख लेंगे। क्या, फॉर्मल्डिहाइड। इसका नाम है एच सी एच ओ है जो, इसका नाम है फॉर्मल्डिहाइड, फॉर्मल्डिहाइड होता है। फॉर्मल्डिहाइड की हम क्रिया करा देंगे, फॉर्मल्डिहाइड से हम बना लेंगे बेंजल्डिहाइड। इसका एच सी एच ओ क्या करेंगे, हम उठा लेंगे, यहाँ पर लगाएंगे, इनको एन एच थ्री के रूप में बाहर करवा देंगे। देखिए हमें क्या करना है, जो सी एच ओ यहाँ का इतना उठा के हम क्या करेंगे, यहाँ पर लगा देंगे एच सी एच ओ। अब देखिए एन एच टू हमारा पहले से था एन एच टू, और एक हाइड्रोजन और जुड़ जाएगा तो हो जाएगा ये एन एच थ्री, और ये हमारी अमोनिया निकल जाएगी, इसी का नाम है बेंजल्डिहाइड और ये है हमारा फॉर्मल्डिहाइड, ठीक है। अब हम नेक्स्ट रिएक्शन है क्लोरोबेंजीन से हमें बनानी है फिनॉल। हमें रिएक्शन लिखनी है क्लोरोबेंजीन की और हमें बना देना फिनॉल। देखिए क्लोरोबेंजीन से फिनॉल बनाने के लिए क्या करेंगे, देखिए क्लोरोबेंजीन से फिनॉल बनाने के कई मेथड हैं, कई रिंग्स हैं, आप कोई भी एक मेथड फॉलो कर सकते हैं। ये तो क्लोरोबेंजीन का फार्मूला हो गया, इस पर हम क्या करा देंगे एच टू ओ की, और एच टू ओ को तोड़ के लिखते हैं एच ओ एच। मान लीजिए एच टू ओ है, इसमें हाइड्रोजन कितने, दो, और दो हाइड्रोजन मिल रहे हैं, ओ इसको हमने बीच में कर दिया, एच ओ एच लिख सकते हैं। इससे हमें क्या होगा, आराम से हम फिनॉल बना लेंगे।
हम बनाएंगे बेंजीन की रिंग्स। स्टूडेंट टेढ़ी रिंग बन जा रही, कोई दिक्कत नहीं है, आपको सही बनानी है। देखिए इसका जो एच ओ एच का ओ एच था वो हमने यहाँ लाए। अब देखिए एच यहाँ पर है, सी एल एक है, तो आपने एच सी एल तो पढ़ा ही होगा। हमारा एच सी एल जो निकल जाएगा, ये हमारे फिनॉल बन गई, ये क्लोरोबेंजीन था और ये था हमारा गंगा जल। क्या था? गंगा जल, ठीक है, यानी कि जल था, वाटर था। I hope पांच रिएक्शंस आपको समझ में आ गई। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक, हमारा दूसरा टॉपिक क्या है स्टूडेंट। दूसरा हमारा टॉपिक है कि ये भी रिएक्शंस बेस्ड टॉपिक है कि क्या होता है जब कुछ रिएक्शंस आपसे पूछी जाती हैं। जैसे कि अगर पहली रिएक्शंस की बात करें तो आती इस तरीके से, फिनॉल की क्रिया नाइट्रिक अम्ल से होती है। फिनॉल जो होता है उसकी क्रिया हम नाइट्रिक अम्ल से कराते हैं तो क्या बनता है, वो रिएक्शंस हमें देनी है, ठीक है। देखिए अगर हम फिनॉल की क्रिया नाइट्रिक अम्ल से कराते हैं तो हमारा बनता है पिक्रिक अम्ल, और ये रिएक्शन कभी-कभी आ जाती है फिनॉल से कैसे बनाएंगे पिक्रिक अम्ल, तो दोनों तरीके से हम आपको समझा देंगे, ठीक है। देखिए अगर हम बात करते हैं फिनॉल की, तो फिनॉल की जो रिंग होती है वो इस तरीके से होती है, यहाँ पर लगा होता है ओ एच। हमें क्रिया करानी है नाइट्रिक अम्ल की, और नाइट्रिक अम्ल का फार्मूला होता है एच एन ओ थ्री, ठीक है। हमें बनाना क्या है, देखिए इसमें आपको ये बता रहा है कि इसकी क्रिया आप इससे कराइए, एनीथिंग कुछ भी बनाइए जो इसका बनता हो, ठीक है। तो हमें पता है क्या इससे बनता है, पिक्रिक अम्ल बन जाता है। जो ऊपर है टॉप पर उसको तो ओ एच ऐसे ही रहने दीजिए, ठीक है। और आपको यहाँ, यहाँ और यहाँ पर आपको लगाना है एन ओ टू, क्या लगाना है, एन ओ टू। और कभी-कभी O two N, O two N यहाँ पर मिल जाता है, तो चाहे आप ओ टू एन लिख दीजिए चाहे एन ओ टू लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन आप कंफ्यूज नहीं होंगे, एन ओ टू। और हमें क्या करना है, जल निकाल देना एच टू ओ। और इस रिएक्शन को बैलेंस करने के लिए आपको तीन से यहाँ बैलेंस करना पड़ेगा और तीन से आपको बैलेंस करना पड़ेगा नाइट्रिक अम्ल के पास, ठीक है। इस तरीके से इस रिएक्शन को हम बनाएंगे। ये हमारा है पिक्रिक अम्ल, अगर इसका आप नाम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं पिक्रिक अम्ल, ठीक है। क्या होता है, पिक्रिक एसिड, पिक्रिक एसिड या अम्ल लिखेंगे, पिक्रिक अम्ल इसका नाम होता है, ठीक है। आप पिक्रिक अम्ल बन गया। अब हम नेक्स्ट रिएक्शन क्या है, एथेनॉल की क्रिया एच सी एन से होती है, यानी कि जो एथेनॉल है उसकी क्रिया हमें करानी है एच सी एन से। इस सी एन का हाइड्रोजन साइनाइड नाम होता है। देखिए अगर हम एथेनॉल की क्रिया एच सी एन से कराते हैं तो क्या बनता है, देखिए पहले तो हमें क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए एथेनॉल का सूत्र क्या होता है। अगर हम एथेनॉल के सूत्र की बात करें तो होता है C H three C H O, ethanol का आई यू पी ए सी नाम। अगर हम वैसे बात करें तो एथेनॉल का हम सूत्र लिखते हैं C H three C single bond C H three double bond O, ठीक है, ऐसे लिखते हैं C H three C H C H three C H O. देखिए स्टूडेंट यहाँ पर आप एथेनॉल नहीं एसीटोन करेंगे, इस मिस्टेक हो गया, ठीक है। एसीटोन आप कर लीजिए, एसीटोन, टोन, मान लीजिए एसीटोन है, ठीक है, एथेनॉल भी हम समझा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आप एथेनॉल नहीं, यहाँ पर आप लिखेंगे एसीटोन, और एसीटोन का फार्मूला होता है C S three C double C O C S three. तो वही C H three C double O को हमने तोड़ के लिख दिया सी एच थ्री। अब हमें क्रिया करानी एच सी एन से, इसकी किसके साथ, एच सी एन से। तो देखिए सी तो हमारा सेंटर आइटम, उसकी चार से हम करेंगे बैलेंस ही पूरी। एक जो सी एच थ्री लगे उनको तो हम ऐसे ही लगा देंगे सी एच थ्री। इसका जो सी एन है इसको हम लगा देंगे ऊपर, और इसका एक एच ए बचा, एक ओ एच बचा, इसको ओ एच के रूप में हम निकाल देंगे, ठीक है। ये हमारा बन गया एक मिक्सअप कंपाउंड, यानी कि योगात्मक अभिक्रिया हो जाती है। अब हम लोग इसकी जो रिएक्शन नंबर टू हो गए, थ्री बात करते हैं। देखिए स्टूडेंट, इसकी तीसरी रिएक्शन है बेंजल्डिहाइड को कास्टिक सोडा विलयन के साथ गर्म किया जाता है। देखिए जो बेंजल्डिहाइड है उसको कास्टिक सोडा विलयन के साथ हमें क्या करना होता है, गर्म किया जाता है। तो बेंजल्डिहाइड का फार्मूला होता है C six H five C H O, C six H five C H O होता है बेंजल्डिहाइड का फार्मूला। और आप चाहें तो रिंग में भी बना सकते हैं, रिंग में इस तरीके से आपका बनेगा। C six H five C H O को हम क्या करते हैं, ऊपर लिखते हैं, ये होता है रिंग के अंदर बेंजल्डिहाइड का फार्मूला। अब हमें इसके साथ क्रिया करानी किसके, कास्टिक सोडा, यानी कि कास्टिक सोडा का हम कहते हैं N A O H, sodium hydroxide, ठीक है। सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि कैल्शियम, वो caustic soda, caustic soda N A O H, ठीक है। इसकी हम क्रिया करा देंगे किसके साथ गर्म किया जाता है, तो बनता क्या है, इसके साथ जब हम क्रिया कराता है तो हमारा सोडियम बेंजोएट बनता है। क्या बनता है student, sodium benzoate. Sodium benzoate का फार्मूला होता है C six H five C double O N A, और हमारा निकल क्या जाता है C six H five C H two O H, ये जो है हमारा निकलता है, इसका नाम होता है sodium, sodium benzoate, sodium benzoate. और इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ पर हम कर देंगे दो से बैलेंस ही और पूरी रिएक्शन हमारी बैलेंस हो जाती है। इसका नाम है सोडियम बेंजल बेंजोएट, इसका नाम है बेंजल अल्कोहल, ठीक है। और इस रिएक्शन को हम एक नेम रिएक्शन के नाम से जानते हैं, जिसको कहते हैं कैनिजारो, कैनिजारो अभिक्रिया। क्या स्टूडेंट कहते हैं, कैनिजारो अभिक्रिया। अब हम नेक्स्ट रिएक्शन की बात करते हैं। हमें बनाना है फॉर्मल्डिहाइड की क्रिया C S C N N H two N H three से कराई जाती है, यानी कि फिनॉल की क्रिया। अगर हम बात करें फॉर्मल्डिहाइड की क्रिया हमें करानी है अमोनिया से, तो क्या बनता है, देखिए फॉर्मल्डिहाइड की क्रिया जब हम अमोनिया से कराते हैं तो हमारी एक रिएक्शन बनती है जिसका नाम होता है यूरोट्रोपिन। अरे रिएक्शन आती है कभी कभी कि फिनॉल से यूरोट्रोपिन कैसे प्राप्त करेंगे, तो उसको हम समझाएंगे। लिखेंगे फिनॉल का formula C H C H O, H C H O plus क्रिया कराएंगे किसकी, एन एच थ्री की। एन एच थ्री की जब हम क्रिया कराते हैं तो हमारा बनता है, देखिए यूरोट्रोपिन का फार्मूला होता है सी एच टू का होल सिक्स होता है, ई एन फोर होता है, प्लस हमारा निकल जाता है एच टू ओ। इसको बैलेंस करने के लिए हमें छः यहाँ पर बढ़ाने पड़ते हैं, चार हमें यहाँ पर बढ़ाने पड़ते हैं, और हमें छः से जल बैलेंस करना पड़ता है, और इसी का नाम है यूरोट्रोपिन।
यूरोट्रोपिन, ये हमारी जो बनती है ये हमारी है यूरोट्रोपिन, ठीक है। कभी कभी आता है फॉर्मल्डिहाइड से यूरोट्रोपिन के नाम से, ठीक है। अब हम नेक्स्ट रिएक्शन की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारी रिएक्शन है बेंजोइक अम्ल का नाइट्रीकरण किया जाता है, यानी कि जो बेंजोइक एसिड है उसका करेंगे हम नाइट्रीकरण। देखिए बेंजोइक अम्ल का पहले तुम रिंग में लिखेंगे फार्मूला, ओइक अम्ल का मतलब है सी डबल ओ एच, ठीक है। नाइट्रिक अम्ल करने का मतलब है इस पर हम क्रिया करा देंगे, किसकी करा देंगे, एच एन ओ थ्री की क्रिया करा देंगे, किसकी student, H N O three की। जब हम एच एन ओ थ्री की क्रिया कराते हैं इसमें उपस्थित में रहता है क्या, सांद्र, कैसा रहेगा, कौन, सांद्र, H H two N O, H two N four लिख देंगे, कुछ भी आप देख सकते हैं, H two N O four हम रख देते हैं कभी इसकी प्रेजेंस, इसकी प्रेजेंस लिखते हैं तो हम इसका कराते हैं नाइट्रीकरण। नाइट्रीकरण में हमें क्या मिलता है, देखिए नाइट्रीकरण कराने का मतलब होता है इसकी नाइट्रीकरण कर दीजिए और इसमें ओ एच तो ऊपर तो कोई बैलेंस कोई चेंज नहीं होगा, नीचे चेंज हो जाएगा क्या, आपका जो ये वाला एरिया है यहाँ पर लग जाएगा आपका N O two. N O two लगने के बाद अब देखिए यहाँ से क्या किया, इसको अगर हम तोड़ के लिखना चाहें समझिएगा, देखिए ओ एच हम इधर लिख लेंगे और एन ओ टू लिख दें, O H N O two हम इसको तोड़ कर लिख सकते हैं क्योंकि ऑक्सीजन तीन है तो तीन हमारे हो गए। एन ओ टू तो हमने लगा दिया तो यहाँ पर हमारे पास ओ एच बचा और ओ एच बचा और यहाँ पर का जो एक हाइड्रोजन था इसके द्वारा रिफ्लेस हो गया, तो हम करेंगे एच टू ओ के रूप में इसको बाहर कर देंगे, यानी कि गंगा जल हम निकाल देंगे। तो I hope पांचों रिएक्शन आपको समझ में आ गई। अब हमारा नेक्स्ट तो तीसरा टॉपिक है वो है अभिक्रियाओं को लेकर, वो हमारी जो है नेम रिएक्शंस, जो हमारी नेम रिएक्शंस आती हैं वो देखेंगे। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल के तौर पर बात करें हुन्सडीकर अभिक्रिया, हुन्सडीकर अभिक्रिया कैसे बनाते हैं इसके बारे में फुल डिस्कस करेंगे। आइए हुन्सडीकर अभिक्रिया को भी हम समझ लेते हैं। देखिए हुन्सडीकर अभिक्रिया को बनाने का पहले हम उदाहरण देखते हैं, फिर उदाहरण से हम आपको बताते हैं कि परिभाषा आप कैसे लिखेंगे। यानी कि उदाहरण से मान लीजिए अगर हमें उदाहरण पता है तो उससे हम परिभाषा बनाकर कैसे लिखते हैं। देखिए उदाहरण में अगर हम बात करें किसकी, हुन्सडीकर अभिक्रिया को, तो इसमें हम क्रिया कराते हैं silver acetate C S three C double O A G, इसकी क्रिया कराते हैं ब्रोमीन से बी are to के साथ, इसकी उपस्थिति में रखते हैं C C L four, C C L four का नाम होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड, इसकी क्रिया कराते हैं तो हमारे पास C S three B R plus A G B R, A G B R और सी ओ टू निकल जाता है। समझिएगा, अब हम अगर बात करें हुन्सडीकर अभिक्रिया की तो इसका नाम है सिल्वर एसीटेट, ए है ब्रोमीन, इसका नाम है कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये मिथिल ब्रोमाइड, ये सिल्वर ब्रोमाइड और हमारा ए है कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, अगर इसकी परिभाषा की बात करते हैं तो अगर हमें मान लीजिए परिभाषा सहित उदाहरण की आ जाता है तो हम लिखेंगे जब सिल्वर एसीटेट की क्रिया कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में ब्रोमीन से होती है तो मिथिल ब्रोमाइड बनता है और ये अभिक्रिया हुन्सडीकर अभिक्रिया कहलाती है। अगर आप इस, ऐसे इस तरीके से लिख कर आते हैं तो आपका नंबर नहीं कटेगा, ये मेरी गारंटेड है। तो आइए अब हम लोग रिएक्शन नंबर टू देखते हैं।
तो देखिए नेक्स्ट रिएक्शन है कैनिजारो अपक्रिया। अभी मैं आपको पीछे समझा कर आ रहा हूं कैनिजारो अपक्रिया, तो फिर आप यहां पर भी समझिए कैनिजारो अपक्रिया। कैनिजारो अपक्रिया में मैंने क्या किया था, बेंजल्डिहाइड की क्रिया C six H five C H O की क्रिया हमने किसके कराई थी, एन ए ओ एच यानी कि कास्टिक सोडा के नाम से वहां पर थी। बेंजल्डिहाइड की क्रिया कास्टिक सोडा के साथ गर्म किया जाता है, बेंजल्डिहाइड को क्या बनता है, तो वहां पर हमने कराई थी, लेकिन यहाँ पर हमें ऐसे कराते हैं, इसके साथ जब क्रिया कराते हैं तो हमारे बनता है C six H five C double O N A, sodium benzoate plus C six H five C H two O H, ये है C six H five C H two O H, ठीक है। C six C six H five C double O N A, इसका नाम है सोडियम बेंजोएट। क्या है, सोडियम बेंजोएट। इसका नाम अगर लिखेंगे तो हम लिखेंगे सो बेंजल, बेंजल एल्कोहल। इसका नाम क्या है स्टूडेंट, बेंजल एल्कोहल, ये है सोडियम बेंजोएट। अब हमारे पास ये रिएक्शन बन गया, इसके लिए हमने क्या किया था, यहाँ पर दो से बैलेंस की थी। अगर इसके हम बात आती है मैं परिभाषा की, कि इसकी हम परिभाषा कैसे लिखेंगे, तो आप इसकी परिभाषा लिखेंगे जब बेंजल्डिहाइड की क्रिया सोडियम का सोडियम हाइड्रोक्साइड या एन ए ओ एच के साथ होती है तो सोडियम बेंजोएट और बेंजल एल्कोहल बनता है। ये क्रिया ही कैनिजारो क्रिया कहलाती है, ठीक है। इस तरीके से आप इसकी परिभाषा को लिख सकते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन की अगर हम बात करें तो वो आती है कार्बिल अमीन क्रिया, काफी इंपॉर्टेंट, कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछी जाने वाली क्रिया कार्बिल अमीन अपक्रिया। कार्बिल अमीन अपक्रिया क्या होती है, देखिए इसमें होता क्या है, एनिलीन की क्रिया क्लोरोफार्म और केओएच के साथ हम गर्म करा देते हैं तो आइसोसाइनाइड यानी कि फेनिल आइसोसाइनाइड अगर बन जाता है तो हमारी जो रिएक्शन बन जाती है उसी हमको कार्बिल अमीन अपक्रिया कहने लगते हैं। तो आइए हम समझते हैं। देखिए मान लीजिए C six H five N H two, ये तो है एनिलीन, प्लस हमें क्या करना है C H C L three लेना है, क्या क्लोरोफार्म, और हमें कोई लेना है क्षारक, ये के ओ एच ले सकते हैं, एन ए ओ एच, इसकी हम क्रिया करा दें। ये हमारा हीट का साइन होता है, हीट का साइन होता है तो हम सी सिक्स एच फाइव हमारा जो बनता है वो आइसोसाइनाइड यानी कि एन सी बनता है, और हमारा के सी एल निकल जाएगा और हमारा निकलेगा जल एच टू ओ। अब देखिए अब ये रिएक्शन हमारी यही कंपाउंड बनते हैं। अगर अब आप बात आती है क्या बैलेंसिंग की, तो हमें बैलेंस करने के लिए क्या करते हैं, तीन को से हम यहाँ पर बैलेंस करते हैं। जब हम तीन से बैलेंस करते हैं तीन के सी एल हो जाते हैं, तो हम क्या करेंगे तीन के सी एल के पास बढ़ा देंगे क्योंकि के तीन थे, ठीक है। अब हमें बात आती है जल, ऑक्सीजन भी तीन हो गए तो ऑक्सीजन को तीन करने के लिए हम तीन जल के पास बढ़ा देंगे, हमारी रिएक्शन बैलेंस है, कोई दूसरी बात हमें नहीं है। अब अगर यही रिएक्शन कभी-कभी क्या करते हैं उसके रिंग में आ जाते हैं, तो रिंग में भी समझ लीजिए आप, स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ने हमें रिंग में नहीं बताई थी। देखिए हमें क्या करना है, एन एच टू टॉप पर लगा देना है और उसमें और जो बीच के कंपाउंड है उनमें कोई चेंज नहीं करना। सी सी एल थ्री है, सी एस सी एल थ्री हमें ले लेना के ओ एच, हमें हीट का निशान वैसे रखना है, हमें यहाँ पर सिर्फ बेंजीन की रिंग बना लेनी है।
बेंजीन की रिंग बना के आपको एन सी ऊपर लिख देना है और टोटल जो यहाँ पर है वही सब आपको लिख देना है। यानी कि के सी एल है तो के सी एल लिखिएगा, जल है तो जल लिखिए, तीन से बैलेंस, तीन से बैलेंस और तीन से बैलेंस, ठीक है। इसी तरीके से आप रिंग में बना सकते हैं। नेक्स्ट और चौथी रिएक्शन आती है सेंडमायर अभिक्रिया। सेंडमायर अभिक्रिया क्या होता है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड की क्रिया हम एच सी एल के साथ कराते हैं तो क्लोरोबेंजीन बनती है और ये हमारी क्रिया कहलाती है सेंडमायर अभिक्रिया। क्लोरोबेंजीन का प्रयोगशाला समीकरण भी है, ठीक है। देखिएगा C six H five E N two होता है, एन टू सी एल, इसका नाम है बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। क्या है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। इसकी क्रिया कराते हैं एच सी एल से, इसमें कुछ उपस्थित में रहता है C U two C L two, C U two C L two की उपस्थित रख देते हैं, हमारे पास बन जाता है C six H five C L. और हमारे पास देखिए ई एन टू जो है एक अलग निकल जाएगा और जो इसका सी एच सी एल है वो वैसे का वैसे ही निकल जाएगा, एच सी एल भी हमारा निकल जाता है। इसका नाम है क्लोरोबेंजीन, ये है बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। अगर इसकी परिभाषा की अगर हम बात करें स्टूडेंट, अगर आपको कार्बिल अमीन अभिक्रिया की परिभाषा लिखना नहीं आता तो समझ लीजिए, सॉरी हमने नहीं बता पाए, परिभाषा समझिएगा। लिखेंगे जब एनिलीन की क्रिया क्लोरोफार्म और क्षार के साथ होती है तो हमें एक आइसोसाइनाइड बनता है, यानी कि आप ब्रैकेट में लिख देंगे फेनिल आइसोसाइनाइड बनता है, अभिक्रिया कार्बिल अमीन अभिक्रिया कहलाती है। अब हम बात करते हैं सेंडमेयर अभिक्रिया की परिभाषा, तो इसमें लिखेंगे बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड की क्रिया C U two C L two की उपस्थिति में एच सी एल से कराई जाती है तो क्लोरोबेंजीन बनती है और यह अभिक्रिया सेंडमेयर अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन की बात करते हैं, पांचवी रिएक्शन। पांचवी रिएक्शन है मेंडियस अभिक्रिया को लेकर। मेंडियस अभिक्रिया को लेकर ये रिएक्शन काफी इंपॉर्टेंट है और बोर्ड एग्जाम में कई बार आ चुकी है, तो आइए मेंडियस अभिक्रिया को भी समझ लेते हैं। इसमें होता है क्या, C S three C N, यानी कि मेथिल साइनाइड का हम क्या करते हैं अपचयन। अपचयन का मतलब होता है एच टू से क्रिया, और इस पर आप लिख देंगे क्या, अपचयन, एच टू से। अपचयन करने से हमारा क्या बनता है, इसे एक कार्बन ज़्यादा की क्या बनती है, एमीन बन जाती है, एन एच टू बन जाता है। तो बनती है, देखिए यहाँ पर क्या था, मिथिल साइनाइड, यहाँ पर एथिल एमीन बनती है। क्या बनती है, एथिल एमीन। इससे लिए हमें यहाँ पर दो से बैलेंस करना पड़ता है, ठीक है। मिथिल एमीन से हमें क्या बनाना है, वो मिथिल साइनाइड से हमारी एथिल एमीन बन जाती है। अगर इसकी हम परिभाषा की बात करें मेंडियस अपक्रिया की, तो आप लिखेंगे जब मिथिल साइनाइड का अपचयन किया जाता है तो उससे एक कार्बन ज़्यादा की एमीन बनती है, यानी कि एथिल एमीन बनती है। ये अभिक्रिया हमारी जो होती है मेंडियस अभिक्रिया कहलाती है। तो स्टूडेंट ये जो हमारी रिएक्शन थी, एक आपके लिए मैं आज दे रहा हूं आपको होमवर्क, यानी कि एच डब्ल्यू में रिएक्शन, उसका नाम है डार्जेन। डोर्जन भी कहते हैं और डार्जन भी कहते हैं, आप कुछ भी समझिएगा। डॉर्जन अभिक्रिया, अगर हम इसकी इंग्लिश देख लीजिए, D A R J A N, Darzen reaction, Darzen reaction. इस रिएक्शन को आपको क्या करना है, इस रिएक्शन की सिर्फ आपको एक अभिक्रिया आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर सेंड करना है अपने नाम और लोकेशन के साथ, ताकि हम समझे आप कैसी तैयारी कर रहे हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आगे आने वाले जो भी वीडियो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी बेहतर हो सके। तो आज के लिए इतना ही, तब तक हम लोग जय हिंद, वंदे मातरम।